नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल कॉमिक्स लाइफ में शुरू करते हैं सुरेंद्र मोहन पाठक जी द्वारा लिखा गया एक मज़िदार उपन्यास तीन दिन औरियंटल शिपिंग कॉर्परेशन के विशाल एवं अत्यंत वैभव शाली यात्री वाहग जहाज सिल्वर स्टार को बंबई की बंदरगार पर लगे एक घंटा हो चुका था जबकि राहूल ने डेक पर कदम रखा लगभग सभी यात्री सेर सपाटे के लिए जहाज पर से कूछ कर चुके थे जहाज के क्रू के सदस्ते भी कुछ चा चुके थे और कुछ जाने के तयारी कर रहे थे जो अभी नहीं गए थे उनमें से एक जहाज का परसर राहूल था राहुल एक 6 फुट से भी निकलते कद का खूब मोटा व्यक्ती था वह अभी केवल 28 साल का था लेकिन वजन में वह एक क्विंटल से भी जादा था उसकी विशाल आकार की वज़े से ही लोग उसी राहुल रामचंदानी कहने की जगा राहुल रोड रोलर कहते थे अलबता उसके मुँपर ऐसा कहने की हिम्मत किसी की नहीं होती थी थोड़ी देर पहले बारिश होकर हटी थी जिसकी वज़े से पाहट ठंडी हवा चल रही थी राहुल ने नथुने फुला कर एक गहरी सांस ली और परे किनारे पर जगमत करती बंबई शहर की रोश्णियों की तरफ देखा बंबई में वह पहरी बार कदम रख रहा था उस रंड वह जहाज की वर्दी सफेद कमीच और सफेद पत्रुन पहने था सेर पर वह सिल्वर स्टार के सुनहरे मोनोग्राम वाली पीक कैप पहने था अपना नीला ओवरकोट वह अपनी बहाँ पर डाल कर डेक पर पहुँचा था लेकिन बातावरं की ठंड़क को महसूस करते हुए उसने ओवरकोट पहन दिया उसने डेक पर नाय माय निगा दोड़ाई जहाज का पुर्तगाली कैप्टन रेरिंग के सहारे खड़ा एक संपन पैसंजर से बाते कर रहा था राहूल उसके करीब से होता हुआ गैंगवे की तरफ बढ़ा तो कैप्टन ने उसे नाम देकर पुकारा राहूल ठिटका घूमा और फिर लंबे डग भरता हुआ कैप्टन के करीप पहुचा तीन दिन कैप्टन अपनी तीन उंगरिया उठा कर उसे दिखाता हुआ बोला सिर्फ तीन दिन रुकने वाला है हमारा जहाज इस बंदरगा पर मुझे मालूम है राहूल बड़े अदब से बोला अभी मालूम है लेकिन विस्की का गिलास हाथ आते ही सब भूल जाओगे ऐसा नहीं होगा सर आज मंगलवार है शुक्रवार शाम को 7 बजे जहाज यहां से कराची के लिए रवाना हो जाएगा उससे पहले तुमने यहां वापस ड्यूटी पर होना है यस सर इस पार मैं तुम्हारा इंतजार नहीं करने वाला इसलिए दिन और वक्त याद रखना यस सर आइंदा तीन दिन तुम शराब पीते हो या उसमें गोते लगाते हो यह तुम्हारा जाती मामला है वैसी चाहो तो तजुर्बे के तौर पर इन दोनों बातों में कभी फर्क महसूस करके देखना किन्दो बातों में शराब पीने में और उसमें गोते लगाने में यस सर फ्राइडे एवनिंग 7 पीम शार्प यस सर कैप्टन को खामोश हो गया पाकर राहूल फिल गैंगवे की तरफ पढ़ गया कैप्टन कुशन राहूल को देखता रहा और फिर समीब खड़े पैसंजर की तरफ खुमा यह लड़का कैप्टन बोला जब जहाज पर होता है तो विस्की को हाथ तक नहीं लगाता लेकिन जहाज बंदरगार पर पहुँचा नहीं खुशकी पर इसके पौँप पढ़े नहीं कि इसका विस्की में डूबने उतरने का प्रोग्राम शुरू यह तो आपके लिए अक्सर मुसीबत खड़ी कर देता होगा पैसेंजर बोला जहाज पर नहीं करता जहाज पर तो इससे ज़्यादा मुस्तैद फर्मा बर्दार और जिम्मेदार आदमी ढूनना मुहाल है हाला कि काम करना इसके लिए कते ही ज़रूरी नहीं लेकिन फिर पिर जहाज पर यह पूरी मेहनत लगन और इमानदारी से काम करता है काम करना ज़रूरी क्यों नहीं इसके लिए कैप्टर एक्षन ठिटका और फिर बोला ग्रैगरी साहब, आप हमारे regular pattern है इस दिये मैं आपको एक राज की बात बताता हूँ क्या? पैसंजर उस्सुख भाउ से बोला यह लड़का जो इस जहाज पर बतोर परसर न्यूक्त है हकीकतन इस जहाज के और अरेंटल शिपिंग कॉर्परेशन के मालिक क्रिपाल रामचंदानी का इकलोता बेटा है क्या? जी हाँ यानि की हकीकत में इसका नहीं यह मेरा बॉस है यह मेरा एंप्लॉयर है कमाल है यह यह यहाँ बतोर परसर काम करता है इसके बाप को एतराज नहीं बाप को मालूम हो तो जरूर एतराज होगा कैप्टन, what is the story? लड़का इश्क में खता खाया हुआ है किसी लड़की ने ऐसा तिल तोड़ा इसका कि यह जान दे देना चाता था मेरे समझाने पर खुदकुशी का हौल नाक इरादा तो इसने अपनी जहन से निकाल दिया था लेकिन सुकून हासिल नहीं था इसे और लंदन में जहां कि ओरियंटल शिपिन कॉर्परेशन का हैटकॉर्टर है जहां कि यह अपने माबाप के साथ रहता था और जहां कि पूनम नाम की वह बेवफा लड़की भी रहती है इसे सुकून हासिल हो भी नहीं सकता था इसी ने ख्वाइश चाहिर की थी कि मैं इसे जहाज पर अपने साथ ले चलू लेकिन इसके बाप को खबर न होने दू नतीजदन एक अरब पती बाप का बेटा इस जहाज का मालिक यहाँ परसर की नौकरी करता है और अपने तूटे दिल को शराब के नशी से जोडने की कोशिश करता है हमेशा नहीं जहाज जब सफर में होता है तो यहाँ की रौनक में इसका दिल लगा रहता है जहाज बंदरगा पर लगता है तो खाली हो जाता है तब यह नौर्मल नहीं रह पाते है फिर इसके कदम पढ़ते हैं बंदरगा पर फिर होती है बोतल इसके हाथ में और यह बोतल में इसके बाप को तलाश तो होगी इसकी? जरूर होगी आखिर यह अपने बाप की इकलोती उलाद है उसका वारिस है आपका फर्ज नहीं बनता कि आप बाप को इसके बारे में खबर करें बनता है लेकिन मेरा वैसा ही फर्ज इसके लिए भी बनता है मैंने राहूल से वादा किया है कि इसके बारे में इसके बाप को खबर नहीं करूँगा I see, आप इसे वक्त पर लोटने की वार्निंग दे रहे थे और कह रहे थे कि इस बार आप इसका इंतजार नहीं करने वाले हाँ, यह लेट हो जाता है तो मुझे जहाज लेट करना पड़ता है जिसकी वज़े से पैसेंजर खफा हो सकते है कभी किसी पैसेंजर ने इस बात की शिकायत कर दी तो मेरी नौकरी पराबनेगी यह एक लग्जरी शिप है जिस पर आपकी तरह केवल VIP ही सफर करते है लड़के का वक्त पर यहाँ ना पहुँचना कभी मेरे लिए कोई मुसीबत खड़ी कर सकता है नशे में यह कते ही भूल जाता है कि इसने वापस लोटना है नहीं यह बात तो यह बखुबी याद रखता है दो तीन घंटे से ज़्यादा लेट नहीं होता यह लेकिन लेट होता जरूर है अभी तक तो ऐसा ही चल रहा है सिर्फ एक बार चापान में यह वक्त पर पहुँचा था दिल क्यों टूटा इसका यह मुझे नहीं मालूम मेरे पूछने पर भी उस लड़की की स्टोरी सुनाने को यह तयार नहीं होता जिसने इसका दिल तोड़ा है अजीब बात है अजीब भी और गैर मामूली भी वह खुद भी तो ऐसा ही है हाला कि राहुल बाखो भी अफोर्ड कर सकता था लेकिन फिर भी ट्रिंक के लिए वह कभी किसी उचे दरजे के बार में नहीं जाता था अपनी शराब खोडी के लिए वह हमेशा किसी सेकंड क्लास या थर्ड क्लास बार को चुनता था और ऐसा बार अपरिजी शहर में भी तलाश करने में उसे कोई दिक्कत नहीं होती थी अब तक वह पकुभी चान चुका था कि हर बंदरगा के इलाके में ऐसे बार और वैशालिय पहतयात में होते हैं ऐसी किसी इस जगे के बारे में उसे कभी किसी से पूछने की भी जरुवत नहीं पड़ती थी ऐसा एक बार रिमोलो रोड पर वह तलाश कर भी चुका था उस बार का नाम प्रिंसेस बार था और उस वक्त वह ग्राकों से खचा-खच भरा हुआ था सिगरेट की धुएं और शोर शराबे से वह पूरी तरह से रचा बसा हुआ था उससे पहले राहुल ग्राहम रोड पर स्थित एक बार में गया था लेकिन वहां उसका मन नहीं लगा था और वह सिर्फ दो पैक पीकर ही वहां से कूच कर गया था प्रिंसेस बार उसकी पसंद की जगह निकली थी जेतना पर हावी हो जाने वाला शोर शराबा तनहाई का दुश्मन हुजूम किसी गम, किसी याद को घोल कर पी जाने के लिए हांसिल शराब कोई छे पैक विस्की वह वहां पी चुका था भयंकर नशे की तरफ वह निरंतर अग्रसर हो रहा था लेकिन फिर भी उसको सिर्फ देखकर यह कहना मुहाल था कि वह नशे में था अलबत्ता उसकी आँखे उसकी नशे की हालत की चुगली कर जाती थी जिनमे की सामने वाले को लगता था कि वह उसे देखते हुए भी नहीं देख रहा था शराब को राहुल बिना चके बिना उसका कोई आनंद उठाए पीता था उसके सामने जाम आता था वह उसे उठा कर खाली कर देता था नया जाम आता था तो वह उसे खाली कर देता था नहीं आता था तो वह चुप चाप बैठा जाम सर्व होने की परतिक्षा करता रहता था आखिर उसे जल्दी क्या थी कम से कम तीन दिन तो उसके पास हर बंदरगापर होते थे और उन दिनों में शराब पीने के अलावा उसने और करना क्या होता था राहुल के बगर की मेज़ पर दो आदमी किसी बात पर पहस कर रहे थे कभी कभार वे उत्तेजी थोटते थे तो उंचा उंचा पोलने लगते थे ऐसे एक अफसर पर उनकी आवाज से आकरशित होकर राहुल ने उनकी तरब देखा था तो पाया था कि एक भारी भरकम लेकिन ठिगना सा मराठा था और दूसरा दुबला पतला बास सा लंबा गोवानी था दोनों चारिस के पेटे में थे उनके वारतालाप के कुछ टुकडों को सुनकर ही राहुल ने जाना था कि गोवानी का नाम रोबीरो था और मराठे का नाम मारुती राउ था मोटे तुम मूर्ख है एक बार उसने गोवानी को गुस्ते में कहते सुना साले अभी सिर्फ हमें मालूम है कि धोते मटका एजन्ट होने के साथ साथ गुरुजी का सप्लायर बन गया है और धाई तीन लाक रुपे का माल हमेशा अपने पास अपनी चेब में रखता है अभी मौका सिर्फ हमारे हाथ में है बाद में औरों को भी खबर लग गई तो कोई भी उसका गला काट कर माल छपट लेगा वह कंपनी का आदमी है मारुती राव बोला सिर्फ मटके के मामले में गुरुजी का धंदा उसका अपना है हम मटके के माल को हाथ नहीं लगाएंगे तो कंपनी का कहर कभी हम पर नाजिल नहीं हो पाएगा आज नंबर कौन सा लगा सांता मारिया गुवानी असाहे भाव से बोला अरे मैं तुझे उत्तर की बात समझा रहा हूँ और तु दक्षिन की बात कर रहा है क्या लगाय था मटके पर तुने बीस रुपिया लानत साले मोटे नंबर लग भी गया होगा तो क्या मिलेगा तुझे और मैं जो तुझे डेल लाग का रास्ता दिखा रहा हूँ भाई साहब एका एक राहूल उनकी तरफ जुकता हुआ बोला मटका कहा लगता है दोनों ने चौक कर उसकी तरफ देखा मैं परदेशी हूँ राहूल विने शील स्वर में बोला लेकिन मैंने बंबई के मटके का बहुत नाम सुना है सुना है नंबर रोज निकलता है हाँ मारोती राव के मुझ से निकला मैं तीन दिन यहाँ हूँ मैं भी बटका खेलना चाहता हूँ अब कब निकलेगा नंबर कल शाम को मैं दाव लगाना चाहता हूँ कितने रुपे का सो रुपे का बस हाँ मैं तो य और ही दूर एक बनारसी पान वाले के दुकान है, वहाँ पहुँच जाओ, लेकिन अब अपना काम करो, गवानी सक्ती से बोला, ठीक है, राहुल तनिक आहर भाव से बोला, और फिर उसने उनकी तरफ से पीट फेड ली, वह फिर अपनी शराब खोरी में मश्गूल हो गया, और कई पैक बी चुकरे के बाद उसे बनारसी पान वाले का दोबारा खयार आया, वह अपने स्थान से उठा और जूमता हुआ बार से बाहर निकल गया, तब तक लगबग बारा बच चुके थे, और बार की फ्रीड काफी चट चुकी थी, मराठा और गवानी उस वक्त भी बार में बैठे थे, लेकिन उस वक्त वे एक दीसरे आदमी के साथ सिर्ख से सिर्ख जोड़े पाते कर रहे थे, तीसरा आदमी कोई 45 साल का मोटा थुल्थुल सा व्यक्ती था, राहुल बार से बाहर निकला, बार के परवेश द्वार के पास ही एक टेलिफोन बूत था, ज आपने आपको संभालने के लिए उसने बूत का सहरा लिया, तो उसकी वजन से तरस्त लड़की का बूत सारे का सारा हिल गया, युफ्ती ने हर बढ़ा कर उसकी तरफ देखा, सौरी, राहुल बिना युफ्ती की तरफ निकाह उठाए, होटों में बुदबुदाया, और ब ना जानता था, कि वह चल रहा था, उसे यह नहीं मारूम था, कि वह कहां जा रहा था, उसे यह याद तक नहीं रहा था, कि बार सी पाहर वह मटका लगाने के नियस से मरार सी पानवारे की तराश में निकला था, बूत में मौजूद लड़की का नंबर मिल गया, तो वह मा पड़ गया था अब लोटने में दिक्कत आ रही है हस्पताल में गाड़ी उपलत नहीं थी मैं टैक्सी पर सवार होने की नियस से वहां से चल पड़ी थी लेकिन अब मुझे कोई टैक्सी भी नहीं मिल रही शुक्र है कि फोन पर तुम मिल गए हो अब बराए महरबानी तुम अपनी कार पर यहां आकर मुझे ले जाओ तुम हस्पताल में ही फोन कर देती मुझे हस्पताल का फोन खराब था अच्छा हस्पताल है जिसमें न वक्त पर गाड़ी हासिल है और न फोन तुम आ रहे हो हां और क्या नहीं आऊंगा शुक्रिया डीमोन रोड पर तुम हो कह प्रिंसेस बार के सामने के टेलिफोन बूत में वर्शा तुम ऐसा करो बार के सामने ही मैंगलोर स्ट्रीट है तुम उस गली को पार करके निकोल रोड पर आ जाओ वहां क्यों? क्योंकि डिमोलो रोड पर आजकल सडक मरम्मत के लिए रास्ता बंद है वहां दूसरी तरफ से पहुँचने के लिए मुझे बहुत लंबा चक्कर काट कराना पड़ेगा मिंट रोड के सिरे तक जाना पड़ेगा मुझे तुम वह जरा सी गली पार करके निकोल रोड पर आ जाओगी तो हम जल्दी घर पहुँच जाएंगे जितनी देर में तुम गली पार करोगी उतनी देर में मैं भी वहां पहुँच जाओगा ठीक है मुझे निकोल रोड पर मैंगलोर स्रीट के दहाने पर मिलना ओके जनक राल धोते उस अकल के अंधे मोटे थुल थुल आदमी का नाम था जिसकी साधन तो मंगतो जैसे थे लेकिन जिसकी खुआईशे दुनिया को फता कर लेने की खुआईश वन सिकंदर से भी परचर कर थी जिसको मटके की एजन्टी की धंदे से सबर नहीं था जो हेरोईन की बिकरी के खतरनाक धंदे में हाट डाल बैठा था और जो नहीं चानता था कि वैसे खतरनाक धंदे बिना मुनासिब सरपरस्ती के नहीं चलते थे उसे कमपनी का प्यादा जान कर किसी ने धाई तिन लाख रुपे की हिरोईन का तो उसका एदबार कर लिया था लेकिन उसे किसी तेरह की सरपरस्ती देने की कतई कोशिच नहीं की थी अलबत्ता उसे यह जरूर बता दिया था कि उधार में मिले हिरोईन में या उसकी कीमत में कोई घोटाला करने की सूरत में इसकी लाश 36 टुकडों में बटी अरब सागर में तैरती पाई जा सकती थी ऐसे ही आ बैल मुझे मार जैसी फितरत के व्यक्ति धोती को मारूती राव और रोबिरो की जुगल जोडी ने यह भरोसा दिया था कि सिर्फ दो फीजदी की कमिशन पर वे उसे एक लाख रुपे की गुरुजी की ग्राहक से मिलवा सकते थे प्रिंसेस बार में उनके साथ बैठे धोते ने फोरण वह ओफर पबूल कर ली अपनी निगाह में यह कहकर भारी होश्यारी दिखाई कि माल उनके पास नहीं था वे ग्राहक से मिलेगा वे उससे रकम हासिल करेगा और फिल्म माल लेकर देगा दोनों ने फोरण हामी भर दी अपनी मुर्खता के साथ साथ दोती नशे के हवारे न होता तो आनन फानन होई उस हामी नहीं उसी चोकन ना कर दिया होता वे सेहर्ष ग्राहक से मुलाकात की खातिर उनके साथ चलने के लिए तयार हो गया कतल के लिए मुनासिब जगे रूबीरो ने पहले ही चुने हुई थी मैंग्रोर स्ट्रीट की स्रेपर एक तीन मंजिला इमारत थी जो कभी आतंग वादियों का अड़्डा होती थी और जहां कभी गोला बारूत तयार किया जाता था एक पर वहां मौजूर बारूत का भंडार किसी परकार आग पकड़ गया था और आनन फानन वह सारी इमारत खंडर बन गई थी इमारत की कुछ दिवारें अभी भी खड़ी थी कोई कोई छट भी खांकती कराती परकरार थी लेकिन रहने लायक उसका कोई भी हिस्सा नहीं रहा था दिन में इमारत की विशाल कंपाउंड में बच्चे खेलने के लिए खुश जाते थे लेकिन रात को वह भूतों का डेरा ही बनकर रह जाती थी वह जगे रोबीरो ने कतल के लिए चुनी थी जहां की बचौल रोबीरो कई दिन तक तो लाश का पता भी नहीं चलने वाला था धोती के दाएं बाएं चलते हुए रोबीरो और मारूती राओ मैंगलोर स्ट्रीट में दाखिल हुए और उस खंडर इमारत की तरफ पढ़े वर्षा मैंगलोर स्ट्रीट के मध्धे में पहुँच गई तो उसे लगा कि वह गली का एकलौती राहगुजर नहीं थी अपने पीछे से किसी के कदमों के आवाज उसे निरंतर सुनाई दे रही थी उस सुनसान गली में उसके पीछे निश्चे ही कोई था कहीं वह उसी के पीछे तो नहीं आ रहा था वर्षा ने तनिक भैबीत होकर सोचा उसने एक पार सावधानी से घूम कर अपने पीछे निका दोड़ाई तो उसे अंधेरी गली में कोई दिखाई न दिया जरूर उसे पीछे घूमता पाकर वह किसी पेड़ के पीछे चुप गया था क्यों न वह भी थोड़ी देल के लिए कहीं चुप जाए और उसे गुजर जाने दे लेकिन उसने सिहर कर सोचा अगर कोई उसी की फिराक में था तो वह भला यू चुप चाप कैसे गुजर जाता गली में से उसने जल्दी जल्दी गली पार कर जाना ही मुनासिब समझा उसके दोबारा चलना शुरू करते ही पीछे से कदमों की आहट फिर सुनाई देने लगी वह और भी भैबीत हो थी उसका जी चाहने लगा कि या तो वह जोर से चिल्ला पड़े और या वह एकदम वहाँ से भाग निकले लेकिन उससे दोनों में कोई भी काम ना किया वह खामखा डर रही थी उसने अपने आपको तसल्ली दी उस इलाके से वह पूरी तरह वाकिफ थी रहाजनी या बलातकार की कोई घटना वहाँ भुई हो ऐसा उसने कभी नहीं सुना था तो फिर वह भैबीत क्यों थी भैबीत क्या वह तो आतंकित थी और उसके सारे जिस्म में रहर रहकर ठंड़क की लहर दोड़ जाती थी बेमानी था उसका डरना वह गली उसकी पपौती थोड़ी ही थी कोई भी उस रास्ते से गुजर सकता था लेकिन उसके ठिटकने पर पीछे से आती पर चाप बन क्यों हो गई थी उसने एक बार फिर घूम कर पीछे देखा उसी शंट पीछे आता व्यक्ती एक स्ट्रेट राइट के नीचे से गुजरा वर्षा ने देखा कि वह एक हाती जैसा विशाल काई व्यक्ती था उसके विशाल आकार और सेर की टोपी के अलावा वर्षा और कुछ न देख सकी क्योंकि तभी रोष्णी उसके पीछे हो गई रोष्णी पीछे होती ही उसके विशाल शरीर का इतना लंबा साया गली में बना कि उसके सेर की परचाई वर्षा को अपने जिस्म पर पढ़ती रगी वह घबरा कर आगे बढ़ी तभी साया ठिटक गया उसकी जान में जान आई इस पार साया उसके ठिटकने पर नहीं ठिटका था बलकि उसके आगे बढ़ने पर ठिटका था धोते को पुर्वता अपने बीच में चलाते हुए मारूती राव और रोबीरो खंडर इमारत की कमपाउंड में ताखिल हुए कमपाउंड पार करके जब वे इमारत के बरामदे में पहुँचे तो एका एक धोते ठिटक गया तब उसे पहली बार मैसूस हुआ कि जिस जगए वह लाया गया था वह किसी सांप, छचुंदर, चिमगादर की रिहायश तो हो सकती थी किसी इंसान के बच्चे की नहीं, यहां रोशनी क्यों नहीं है, दोते सक पकाई स्वर में बोला, अभी हो जाएगी, रोबीरो आशवाशन पूंट स्वर में बोला, और उसने उसे भीतर की तरफ धके रा, यह तुम कहां ले आये हो मुझे, दोते अपनी बहां से उसका मुकररर की गई है, वह भीतर है, दोते संदिक फाव से बोला, हाँ, मुझे तो नहीं लगता कि भीतर कोई हो, वह पिछवाडे में है, उसे यहां बुलाओ, आवाज देना मुनासिब नहीं होगा, तो जाकर ले आओ, मैं भीतर नहीं जाने का, एका एक दोते एक कदम पीछ मुझे हटा, और वापस घूमा, मारूती राव, रोवीरो साप की तरह फुफकारा, पकड़ हरामजादे को, मारूती राव ने फौरा उसे दबोच लिया, उसका एक हाथ धोते के मुझ पर पड़ा, और दूसरा उसकी थुल-थुल कमर से लिपट गया, उसने अपना एक घ सजीतता हुआ, इमारत के भीतर ले चला, रोवीरो की हाथ में एक कोई फुट भर का लोहे का डंडा प्रकट हुआ, वह चलांग मार कर उनके सामने पहुचा, उसका डंडे वाला हाथ हवा में उठा, और फिर वह गाज की तरह धोते की खोपड़ी पर गिरा, आगे निकोल पर से वर्षा को किसी वाहन की आवाज नहीं आ रही थी, जाहिर था कि अशोक कार लेकर अभी वहाँ नहीं पहुचा था, सरवत्र सन्नाटा चाया हुआ था, कहीं कोई आवाज नहीं थी, सिवाए उन कदमों की आहट के, जो वर्षा को अपने पीछे से फिर आने लगी थी पता नहीं यह अकिकत थी या उसका वहम था, लेकिन वर्षा को ऐसा रगा, जैसे इस बार पीछे आदे व्यक्ति ने भी तेज तेज चलना शुरू कर दिया हो, तबी वहे कोने की खंडर इमारत के करीब पहुची, फिर एका एक किसी अज्ञान भावना से प्रिरित होकर आ हर गली में देखने लगी, अगर उसके पीछे आता साया, चुप चाप खंडर इमारत के सामने से गुजर गया, तो वहे समझेगी, कि जो कुछ सोच सोच कर वहे हलकान हुई जा रही थी, वहे सब उसके दिमाग का खलल था, साया गली में उसके सामने प्रकट हुआ, वर्ष जिस्सा गली में खड़ा, आंधी में हिलते ताड के पेड की तरह जूम रहा था, अगर वहे इमारत में दाखिर हुआ, वर्षा नी फैसला किया, तो वहे गला फाड़ फाड़ कर चिल्दाने लगेगी, तभी इमारत के भीतर कहीं हलकी सी आहट हुई, वर्षा को अपनी सा प्रावना पर विचार करने के खयाल से ही उसी तहशत होने लगी, भीतर फिर आहट हुई, वहे आँखे फाड़ फाड़ कर गलियारे में देखने लगी, यह उसकी खुश किस्मती थी, कि गलियारे में वहे दो कदम और आगे नहीं बढ़ाई थी, वर्ना धोते के साथ साथ उसका काम तमाम हो जाना भी लाजमी हो जाता, गलियारे के सिरे पर विशाल हौल था, और हौल से पार फिर गलियारा था, उस परले गलियारे में वर्षा को एक साया दिखाई दिया, अंधेरे में वर्षा यह न समझ सकी, कि उसकी तरफ साय का मूठा या पीट थी, हो गया क पिछले गलियारे से एक दबी हुई आवाज आई, हाँ, तो फिर हिलता क्यों नहीं यहां से, मैं देख रहा था कि इसका क्या हाल है, अब इसका हाल इसका बनाने वाला देखेगा, इसे छोड़ और चल यहां से, यहां एक सेकंड भी फालतो ठहरना मुर्खता होगी, अच्छ तब वर्षा को पहले साय के साथ एक और साया दिखाए दिया, एक मोटा और ठिगना, और दूसरा पतला और लंबा, मन-मन के पाउं उठाती वर्षा वापस बरामदे में आ गई, और एक खंबे के पीछे सांस रोक कर खड़ी हो गई, बाहर सड़क पर टोपी वाला साया अ उन्होंने कमपाउंड में कदम रखा, दबे पाउंड चलती हुए वी फाटक से बाहर निकले, भाई साहब दोनों चौके, राहुल जो एक प्रेड के नीचे पड़ी चट्टान पर बैट गया था, उन्हें देखकर उठकर खड़ा हो गया, जूमता जूमता डगमक चाल च रोबीरो का हाथ कोट की जेब में पड़े लोहे के डंडे से लिपट गया, मारूती राव ने व्याकुल भाव से पहले राहुल को और फिल गली में दाय बाय देखा, रोबीरो ने आशवाशन पूर धंग से उसका कंधा दबाया, भाई साहब राहुल की जुवान नशे मे लाख हुई जा रही थी और वह बड़ी कठनाई से बोल पा रहा था, जैसी उसकी हालत थी उसमें उसका अपने पैरो पर खड़ा रह पाना भी करिश्मा लग रहा था, आप कहा हैं? क्या मतलब? रोबीरो तीखी स्वर में बोला, मेरा मतलब मैं, राहुल ने जूमते हुए एक हाथ से अपनी छाती ठोकी, मैं कहा हूँ? यह टुन है, मारुती राव फुस फुस आया, इसे छोड़ो, इस वक्त इसे दीन दुनिया की खबर नहीं, मैं कहा हूँ भाई साहब? राहुल फिर बोला, भाई साहब मैं कहा हूँ? बताते जाएए ना, महरबानी होगी, और दोनों के बीच में तुम हो, वा, वा भाई साहब, क्या पता बताया है आपने मेरा? बहरबानी, I mean महरबानी आपकी, अब एक पते की बात मेरे से भी सुनते जाएए, क्या? कल मटके में सिंगल नंबर सत्ता निकलने वाला है, लकी सैवन, भाई साहब, it is a sure wind, bet you are shut on it, अच्छा, तुमने लगा दिया अपना सारा माल सत्ते पर, पता नहीं भाई साहब, पता नहीं, तुम्हें यह भी पता नहीं, कि तुमने मटका खेला है, या नहीं, पता नहीं, अब तक नहीं खेला, तो गया तुम्हारा नंबर, आज का नंबर तो निकल चुका होगा, सत् सता फिर निकलेगा क्या केहने सता रोज निकलेगा लखी सेवन बैट यूर शिर्ट ऑन इट माई डियर फ्रेंड यह टुन है मारोती राव पूला चलो इसके साथ सिर्खपाई मत करो दोनों ने आगे बढ़ने का उपकर्म किया भाई साहर राहूल ने फरियात की एक आखरी बाप बात तो बताते जाएए पूछो यह राहूल ने खंडर इमारत की तरफ संकेत किया कोई होटल है हाँ रोबिरो पोला बंबई का बहुत फेमस फाइल स्टार होटल है यह ताज महल कहते हैं इसे अश्या यह ताज महल है मुझे भी रात गुजारने के लिए किसी होटल की तलाश थी यह बढ़िया जगा है जरूर होगी लेकिन यहां अंधेरा अंधेरा क्यों है क्योंकि तुम बाहर हो तुम भीतर जाओगे तो रोश्नी हो जाएगी डैश गुड शुक्रिया भाई साहब आपने एक रबदेशी सेलर की बहुत मदद की बेड़ा पार लगाया अपने उसका आप तो मेरे नैविगेटर हैं आप तो मारूती राव ने रुबीरो क्यों पहां पकड़कर घजीटा राहुल को वैसे ही पकता जगता छोड़कर दोनों आगे बढ़ गए कुशन बाद वहां से हटा और परे जाकर फिर पेड़ के नीचे चटान पर बैठ ग गली खाली हो गई तो वर्षा की चान में चान आई वह खंबे की ओट से बाहर निकली उसने अपनी साड़ी के पल्ले से अपना चहरे पर चुछुआ आई पसीने की बुंदों को साफ किया और फिर बरामदे से नीचे उतरने के लिए आगे कदम बढ़ाया तभी पीछे इम हे भगवान अब कौन था भीतर करा में ऐसे बेबसी और दयानेत्ता बसी हुई थी कि फोरण वहां से भाग निकलने को तत पर व्येगर वर्षा की पाउंच चड़ हो गए भीतर जो कोई भी था बहुत तकलीफ में था करा ऐसी थी जैसे कराने वाले की अगली सांस का भी भ अशल हुई कोई डॉक्टरीस आहता उसकी जान बचासके वह वापस गलिएरे में दाखिल हुई अंधेरे में अंदाजन चलते हुए उसने हॉल पार खिया और पिछले गलिएरे में पहुंची पिछले गलिये के आगे एक कमरा था जिसकी इकलौती विशाल खिलकी तूटी हुई थी और उसमें से थोड़ी बहुत रोशनी भीतरा रही थी उस नहायत ना काफी रोशनी में आखे फार फार कर वर्शा ने देखा कि एक खिड़की के करीब फर्श पर कुछ पड़ा था वह दो कदम और आगे बढ़ी और उसने बहुत गौर से देखा तो पाया कि वह ए एक इंसानी जिस्म था कौन है वह आतंकित भाव से बोली कोई उत्तर ना मिला फर्श पर पड़े व्यक्ति के मुह से कोई शीन सी करा बिना निकली फिर एका एक वर्शा की सारे हिम्मत दगा दे गई उसके मुह से एक घुटी हुई चीक निकली और फिर वह तूफानी रफ उसके चेहरे पर पड़ी वर्शा की मुह से फिर एक घुटी हुई चीक निकली और फिर वह घूमकर कार से विपरीत दिशा में भागी वर्शा फिर भी ना रुकी अशोक कार से बाहर निकल कर उसके पीछे भागा थोड़े फासले पर उसने वर्शा को पकड़ लिया छोड वर्षा के मूँ से चैन की सांस निकली तब कहीं जाकर उसने हाथ पाउं पटकने बंद किये क्या हुआ? अशोग बोला उस उस खंडर इमारत में एक आदमी मरा पड़ा है आदमी मरा पड़ा है? तुम्हें कैसे मालू? मैंने उसे देखा था तुमने उसे देखा था? तुम उस खंडर में क्या करने खुशी थी? गली में कोई आदमी मेरे पीछे लग गया था उससे छुपने के लिए मैं खंडर में खुशी थी अब कहां गया वो आदमी? पता नहीं था कौन वो? पता नहीं मैंने उसका साया ही देखा था तुम्हें अंधेरे की वज़े से वहम तो नहीं हो गया था कि गली में तुम्हारे पीछे कोई आदमी था नहीं, मुझे वहम नहीं हुआ आओ, चल कर देखें दोनों पैदल खंडर इमारत पर वापस लोटे इमारत तो अंधेरे में डूबी हुई है अशोग बोला, पहले क्या यहां रोशनी थी? नहीं, वर्शा बोली, पहले भी यूहीं अंधेरा था इतने अंधेरे में तुम्हें खबर कैसे लगी कि भीतर कोई आदमी था मैंने उसकी करा सुनी थी करा सुनी थी कराता हुआ आदमी मुर्दा कैसे हो सकता है? वह खामोश रही कैसी रोक्टर हो तुम? जो यह भी ना जान सकी कि वह शक्स जिन्दा था या मुर्दा अरे, उसकी कोई नब्स वव्द ही देखी होती मैं बहुत डर गई थी क्या पता वह अभी भी जिन्दा हो और हस्पताल ले जाय जाने से बच सकता हो दिखाओ, कहां है वो? दोनों कमपाउंड में दाखिल हुए गलियारे में कदम रखने से पहले अशोक ने अपने जेब से सिगरेड लाइटर निकाल कर जला लिया लाइटर की रोष्णी में चलते हुए वर्षा अशोक को पिछले कमरे में ले आई कमरा खाली था यहां तो कोई नहीं है अशोक बोला, अच्छी देने से देखो वर्षा बोली, वह यहीं होगा वह यहीं होगा अरे, वह क्या कोई चुहा था जो हमें आता देखकर किसी बिल में खुश गया लेकिन उसी वहां सामने उस टूटी खिड़की के करीब पड़े मैंने खुद देखा था यहां और कोई नहीं था पहले था, पहले दो आदमी और थे लेकिन वे मेरे सामने यहां से चले गए थे जैसी भी बाते कर रहे थे उनसे लगता था, जरूर उनी ने इस बिचारे को मारा था अशोक आगे बड़ा उसने लाइटर की रोशने खिड़की के करीब फर्ष पर डाली यहां खून तो दिखाई दे रहा है वे धीरे से बोला खून ताजा भी है किसी मुर्दा आदमी का वहम तो नहीं हुआ मालूम होता तुम्हे वे एक शन ठिटका और फिर बोला वर्षा वे शक्स मरा नहीं होगा वे सिर्फ खैल हुआ होगा और तुम्हारे यहां से कूच करने के बाद यहां से उठकर चल दिया होगा इसके अलावा और कोई बात संभब नहीं मालूम होती कोई मुर्दा यहां से आनन फानन गायब नहीं हो सकता था वर्षा खामोश रही अब चलो यहां से बहुत तमाशा हो चुका वे गया कि धर से होगा सामनी सड़क पर तो वे आया नहीं पिछवाडे का दरवाजा उखडा हुआ है और कमपाउंड की पिछवाडे की दिवार भी तूटी हुई है जरूर वे यहां से उठकर पिछवाडे में निकल गया होगा कहें वे पिछवाडे की गली में न पड़ा हो जो खायर आदमी यहां से उठकर चल फिर सकता है वह पिछवाड़े की गली में नहीं जागिर पढ़ने वाला फिर भी हम पुलिस को फोन कर देंगे फिर भी अगर वह वहां होगा तो पुलिस आकर उसे उठा ले जाएगी ओके वर्षा ने बड़े अन्मने भाव से सहमती में सिरहला दिया वर्षा या अशोक ने पिछवाड़े की तूटी दिवार के करीब आकर एक बार गली में छांखे लिया होता तो आने वाले वक्त में जनक राज धोते मरहूम की लाश को तलाश करने में उन्हें वहस सिर्ख अपाई न करने पड़ी होती जो की उन्होंने बाद में की तब उन्हें पिछवाड़े की गली में धोते से बगल गीर होकर चलता हुआ राहुल दिखाई दे गया होता माई फ्रेंड माई डियर फ्रेंड नशे में धोत राहुल कह रहा था बिश्की खतम हो गई अब शोश है लेकिन कहीं तो और मिलती होगी अभी तलाश कर लेंगे दोनों शराबी भाई तुम जरा शंबल कर चलो मेरे उपर हिमत किरते जाओ धोते की एक पाहा राहुल की गर्दन के किरत थी और राहुल की एक पाहा उसकी कमर में लिप्टी हुई थी राहुल महज उसे सहारा ही नहीं दिये हुए था वह तो एक तरह से उसे उठाए उठाए गली में चल रहा था धोते जो कर्द में उससे कम से कम आधा फुट छोटा था उसकी गर्दन से एक तरह से टंगा हुआ था और नशी के उस आलम में राहुल को एहसास तक नहीं था कि वह उतना भारी भरकम शरीर धो रहा था अपनी निगाह में वह उसे सिर्फ सहरा दे कर चला रहा था राहुल असाधारन रूप से शक्तिशाली शरीर का स्वामी न होता तो ऐसा हरगिस मुम्किन न हो पाता नशी में राहुल पेर के नीचे से उठा था और उस खंडर इमारत में दाखिल हो गया था जिसके बारे में अभी कोई भला आदमी उसे पता कर गया था कि वह ताज महल होटल था वहाँ पिछवाडे के कमरे में उसने धोते को अचेत पड़ा देखा था उसने उसको वहाँ से उठाया था और उसे यह समझाता हुआ पिछवाडे के रास्ते से बाहर गली में ले आया था कि वह कोई होटल नहीं था जरूर उसी कित हैं किसी ने उसके साथ भी मजाक किया और उसे वहां फेश दिया था घबराओ नहीं मेरे भाई राहूल फिल उसे आश्वाशन देने लगा अभी हम कोई अश्चा सा होटल तलाश कर लेंगे और फिर दोनों शराबी भाई वहां पढ़ जाएंगे राहूल वैसे ही धोते को संभाले जिदर का रुख हुआ उधर च और उसने धोते की कमर से बाहर निकाल ली धोते धड़ाम सी जमीन पर गिरा अरे राहूल फिर उसे उठाने का उपकर्म करने लगा तू तो अपने पैरों पर खड़ा भी नहीं हो शकता इतनी क्यों पीता है मेरे भाई क्या तूने भी कलेजे पर चोट खाई है किशी शोक् तूझे यूँ बेशारा नहीं शोड़ सकता पिछले महीने इस्टांबुल में मेरे भी ऐशी हालत हुई थी तो मेरे किशी शराबी भाई नहीं मुझे शंभाला था और मुझे मेरे जहाज पर पहुचाया था उसने मेरी मदद न की होती तो मैं जरूर मर गया होता किशी न गबराना नहीं राहूल उसी आश्वाशन देता हुआ पोला मैं होटल की तलाश में जाता हूँ और तेरे लिए एक कमरा ठीक करके वापश आता हूँ घबराना नहीं बिरादर मैं गया अराया जश को एंड कम दस मिनट बाद राहूल एक घटिया से होटल के रिसेप्शन क करक के सामने खड़ा था सामान कि धर है करक ने संदिक भाव से पूछा शिप पर है राहूल बोला तब करक की निगाह उसकी सफेद पीग कैप पर और नेले कोट के नीचे से जहांकती वर्दी पर पड़ी किराया एडवांस करक बोला पचास रुपया मेरे शाथ मेरा फ्रे फ्रेंड पहले कमरा देख लो फिर उसे ले आना करक उसे पहली मंजिल के एक कमरे में ले आया उसने कमरे की बत्ती चला दी तुम्हारा फ्रेंड कौन है करक ने पूछा पता नहीं राहूल बोला कहा है पता नहीं उसे लाओगे कैसे पता नहीं वह खुद यहां आ सकता है पता नहीं, तौबा, कलरक उसे पीछे छोड़ कर वहां से चला गया, चल चल कर ठका हुआ राहुल थोड़ी देर के लिए पलंग पर बैठ गया, बैठा तो लेट गया, लेटा तो सो गया, सोया तो जैसे उसके लिए दीन दुनिया खतम हो गई, उसे याद भी न रहा कि वह अपने कथिज फ्रेम के लिए रैन बसेरा तलाश करने आया था, और तलाश मुकमल हो जाने के बाद उसने उल्टे पाउं वापस लोटना था, वर्शा भाय खला के इलाके में, मिसिस ग्रे की गैस्ट हाउस के नाम से जाने जाने वाले लेडिस होस्टल के एक कमरे में रहत अशोक, अशोक घटके, एक बहुत बड़ी कमपनी में सेल्स मैनेजर था, और वर्शा का मंगेतर था, वर्शा की माबाप पूना में रहते थे, अशोक की बहुत ख्वाईश थी, कि वर्शा उसके परिवार के साथ मेरीन ड्राइफर स्थित उनके वैभवशाली फ्लैक में रहे, लेकिन वर्शा की जित थी, कि वह एक ही बार वहां कदम रखेगी, शादी के बाद, इसलिए वह उस गैस्ट हाउस में अकेली रहती थी, हस्पताल के होस्टल में उसे जगा मिल सकती थी, लेकिन वहां एक कमरे में दो दो यूवतियां रहती थी, इसलिए उसे वह रशन भाव से सोच रही थी, कि पर्स कहीं वह उस खंडर इमारत में तो नहीं किराई थी, पिछवाड़े की कमरे में लाश देखकर जब उसकी चीख निकल गई थी, तो उस वक्त कहीं पर्स उसके हाथ से निकल कर नीचे तो नहीं किर पड़ा था, मैं तुम्हारे लिए च वर्शा ने ऐसा ही किया, वर्शा सारी बात सुन चुकने के बाद अशोग बोला, मेरी समझ में तो एक ही बात आती है, उस खंडर के पिछले कमरे में बैट कर जरूर तीन जनों ने शराब पी थी, शराब खत्म हो जाने पर दो जने वहाँ से उठकर चले गए थे, और तीस अबी भी वहाँ से उठा और पिछवाड़े से बाहर निकल गया, बस कहानी खत्म और वो आदमी जो मेरे पीछे-पीछे आ रहा था, वो कोई रहागीर था, जिससे तुम खामखा डर गई थी, वह भी तुम्हारी तरह मेहज गली पार कर रहा था, तो फिर मेरे ठिटकने प वह भी क्यों ठिटक जाता था, वह तुम्हारा वहम होगा, वर्षा खामोश रही, जो हुआ उसे भूल जाओ, अशोक उसका कंधा थपता पाता हुआ बोला, और आराम से सोग, आधी रात हो गई है, मैं चलता हूँ, वर्षा ने सहमती में सिरह लाया, सुभे की चार बजी रोबीरो और मारोती राव भिंडी बजार में स्थित एक चौल में मारोती राव की खोली में पहुँचे, मारोती राव की बीवी और दोनों बच्चे खोली के सामने गल्यारे के फर्ष पर सोई पड़े थे, मारोती राव ने अपनी चाबी से चुप चाप खोली का दरवा लेकिन उन्हें पैसे उनकी उम्मी से कम मिले थे। उनके खरीदार ने बताया था कि हेरोइन प्योर नहीं थी इसलिए उसकी कीमत कम थी। वे दोनों हेरोइन के बारे में कुछ जानते नहीं थे। इसलिए खरीदार की बात पर विश्वास कर लेने के अलावा और कोई चारा उनके पास नहीं था। बहरहाल उन्हें 1,60,000 रुपए उस हेरोईन को बेज कर मिले थे। दोती की जेब में मतके का 25-30,000 रुपया भी था। लेकिन उसको उन्होंने चुआ तक नहीं था। उन्होंने केवल हेरोईन की छोटी-छोटी थेलिया निकाली थी। जो की दोती एक ऐसा अपराद था जो उन्होंने आज तक नहीं किया था। अपनी करतूत को वे काम्याबी से अंजाम दे चुके थे। लेकिन उस वक्त वे इस खयाल से सहमे हुए थे। रुबीरो कम और मारूती राव चादा कि उन्होंने कतल किया था। अब वे कतल के अपराधी और पकड़े जाने पर फासी की सजाब पा सकते थे। उपर से उन्हें इस बात का भी अफसोस था कि अपनी उम्मी से आदी ही रकम उनके हाथ लगी थी। वहां दोनोंने चुप चाप हासील रकम का बटवारा कर लिया। अपना हिस्सा संभाल कर रुबीरो उठकर जाने ल क्या फिर भी अरे लोहे के डंडे का जैसा वार मैंने किया था वहे तो किसी भैंसे की जान ले सकता धोती की तो बिसाती क्या है। अगर वहे जिंदा हुआ तो हमारी शामत आ जाएगी। दिमाग खराब है तेरा यह वहे मन से निकाल दे और 80,000 रुप्यों का तक्या लगा कर चैन की निंच सो सारी रात का जगा हुआ है। यार मारूती राव व्याकुल भाव से बोला पता नहीं क्यों मेरा दिल डर रहा है। किस बास से कि कहीं वहे जिंदा न हो अब इस साले तेरी अकल तो नहीं मारी गई क्यों खामका हलकान हो रहा है वहे मर चुका है। रहा था। मारूती राव खामोश हो गया लेकिन उसके चहरे पर आश्वासन के भाव ना आए। अब कल क्या करेगा। रोबीरो ने पूछा। कल मारूती राव तनी खड़ बढ़ा कर बोला। कुछ भी नहीं करूँगा आराम करूँगा सारा दिन। नहीं तो पहर को पहुच जाना। आने वाले दिनों में हमारी दिन्चर्या में कोई भी बात असाधरन नहीं लगनी चाहिए। कल लाश बरामत हो जाएगी। उम्मीद तो नहीं लेकिन अगर किसी वज़े से हो गई और पुलिश ने लाश की शिनाक कर ली तो वह प्रिंसेस बार में उसके वारे में पोश्टाश करने जरूर आएगी। वह बार हमारी तरह धोते का भी अड़ा था। ऐसे वक्त में हमारा वहां ना होना। हमारे दिन उकसान दे साबित हो सकता है। कोई वहां हमारी गैर हाजरे का रिष्टा धोते के कतल से जोड़ सकता है। ओह। इसलिए जो आर कर पाया कि वह कहां था। आंके मिच मिचाता हुआ वह उठकर बैठ गया। उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली। पौने बारा बजे थे। फिर उसने पाया कि पिछली रात वह ओवरकोट और जूतों समेथ पलंग पर धेर हो गया था। उसकी सफेद पर से उठाकर अपनी पीक कैप भी उसने सिर पर रख ली। बाहर निकली तीखी धूप को निगाह में रखते हुए सिर्फ कोट उसने न पहना। जब से वह जागा था। उसके भीतर से बार-बार कोई पुकार उठ रही थी। जिसे वह समझ नहीं पा रहा था। अब ऐसा शक्स उसकी साथ था जिसे उसकी मदद की जरूरत थी। और हालात ऐसे थे कि जिसकी मदद सिर्फ वह ही कर सकता था। कहां गया उसका साथी। कहां मिला था वह उससे। कहां पिछड़ा था वह उससे। क्यों उसे किसी की मदद दरकार थी। क्या हुआ था उसे। मेरी मदद की जरूरत थी मुम्किन है वह अभी भी मेरा इंतजार कर रहा हो वह कमरे से बाहर निकलाया पिछली रात की कहीं दुन्दी तस्वीरें उसके जहन पर उभर रही थी जैसे एक बेहर शोर शराबी वाला बार टेलिफोन बूत में मौजूद एक लड़की एक लंबी उसने पूछा तुम होटल में हो रुजरफशनिस तनिक विस्मित भाव से बोला मेरा मतलब है इस होटल का क्या नाम है सर्ताज होटल कहां हुआ यह बंदरगा के इलाके में सेंट जोर्ज रोड पर कल रात में यहां किस वक्त आया था पता नहीं कल रात डूटी पर मैं नह राहुल बार में पहुचा बार उस वक्त एकदम खाली पड़ा था उसने चारो तरफ निगाध रड़ाई वहां की कोई चीज उसे पहचाने हुई न लगी वह बार्मैन के पास पहुचा क्या पिलाऊं बार्मैन बोला कुछ नहीं राहुल बोला मेरा मतलब है फिलहाल पहल नहीं मैं बार में आया था नहीं तुम तो पहले ही इतनी पिये हुए थे कि विस्की तुम्हारे कानों से निकल रही थी कल मेरे साथ कोई था था तो वह यहां तक तुम्हारे साथ नहीं पहुचा था तो कहां गया वो वो तुम्हारा कोई दोस्त था कोई शिपका संगी सा थी नहीं वो मेरे लिए एकदम अजनबी था मैंने जिंदगी में पहले कभी उसकी सूरत नहीं देखी थी तो फिर ढूं क्यों रहे हो से क्योंकि वो बेचारा तकलीफ में था और उसे मदद की जरूरत थी मुझे अब यादा रहा है उसका चहरा कागज की तरह सफेद था और उसके माते पर गहरा घाव लगा था शायद खोन भी वहरा था बहग घायल था मैंने उसके मदद करने का वादा किया था मैंने अपना वादा पूरा नहीं किया मुझे उसको धूनना ही होगा उसकी शकल पैचानते हो नहीं कोई नाम पता जानते हो नहीं फिर जरूर ही धू एक ऐसे बार में गुजारा था जिसके परवेश द्वार पर एक टेलिफोन बूत था उस शिनात को जहन में रख कर उसने इलाके के हर बार में घुमना आरब किया इस लिहास थी कभी तो उसने प्रिंसेस बार पहुंचना ही था वह पहुंचा उस वक्त बार में कोई दस बारा लोग पहुंचूद थी वह सीधा काउंटर पर पहुंचा और बार में से संबोधित हुआ अब तक कई बार दोहराया जा चुका सवाल उसने उस बार में से भी पूछा इस बार जवाब सहमती में मिला मैं था यहां कल रात राहुल ने यूँ फिर पूछा जैसे हासिल जवाब पर उसे विश्वास न हो रहा हो हां बार में बोला कई वज़े से तुम याद हो अप उनको अच्छा हां एक तो तुम कोई 15 पैग विस्की पिये ला था दूसरे तुम सेलरो जैसी वर्दी पहने ला था उपर से तुम तुम मैं मोटा हूं बार में पर यह देखने पी सेलत हूं है ना अपन तो कुछ भी नहीं बोला बाप तुम नहीं बोला मैं बोला वो बोला जो तुम बोलना चाहते थे तुम समझे की मुझे बुरा लगेगा मुझे नहीं लगता मोटे को मोटा ही तो कहा जाएगा क्यों में खामोश रहा खेर अब दूसरे आदमी के बारे में बताओ, कौन दूसरा आदमी, जो मेरे साथ था, तुमारे साथ तो कोई नहीं था, मेरे साथ ऐसा कोई आदमी नहीं था, जिसका चेहरा फक था और माथे पर खाव था, ना, मैं यहाँ अकेला आया था, हाँ, यहाँ मैंने किसी से कोई बात नहीं की थी, बार मैंन पूर्ण स्वर में बोला वह मेरे साथ गया था यहां से नहीं बारमैन ने इनकार में सिरह लाया तुम यहां से अकेला गया लथा ओह भारी उल्चन पूर्ण ढग से राहुल अपनी खोपडी खुल जलाने लगा मेरे साथ निश्चे ही कोई था थोड़ी देर बाद वह फिर वो भी मेरी तरह नशे में था और बिना सहारे के चल नहीं सकता था वह मेरे जितना मोटा नहीं था लेकिन मोटा था और कद में मेरे से काफी छोटा था मुझे उसका कागज की तरह सफेग चहरा और माथे का जक्म खूब यादा रहा है ऐसा कोई आदमी यहां तुम्हारे ड्रिंग दो डेर मिनट में राहूल ने दो लार्ज पैक विस्की के पिये अपनी हैंग ओवर से संसं करती खोपडी से उसे कुछ राहत महसूस हुई मेरी बगल की मेज पर दो आदमी बैखे थे राहूल सोच तफ़ा बोला और मैंने उनसे बात की थी हाँ बार मैंने फिर तस्दीग की क्या बात की थी यह है अपन को क्या मालूम बार के शोर शराबे में अपन को तुम्हारी बात चीट थोड़े ही सुनाई दी थी शायद एक नहीं वे दो आदमी मेरे साथ थे कोई दो आदमी मुझे बाद में भी मिले थे कहाँ एक अंधेरी गली में एक उजाड इमारत के सामने इमारत एक नीम अंधेरी गली के कोने में थी मैं भटक गया हुआ था और मैंने उन दोनों से रास्ता पूछा था रोबीरो और मारूती राव करीब ही एक मेज पर बैठे थे और कान लगाए बार मैन और राहूल का वारतालाब सुन रहे थे राहूल की आखरी बात सुनकर मारूती राव के चपके चूट गए उसका दिल धार धार उसकी पस्तियों से बजने लगा राहूल की उनकी तरफ थी लेकिन बार की पिछली दिवार पर लगे विशाल शीशे में राहूल की सूरत साफ प्रति बिंबित हो रही थी और उसने राहूल को फोरण पहचान लिया था वह डिल डॉल कोई भूलने वादी चीज थी वह वही आदमी था जो तब मैंगलोर स्ट्रीट में उनसे टकर आया था जबकि वे धोते का कतल करके खंडर इमारा से बाहर निकल रहे थे वह बहुत बड़ा मकान था राहूल कह रहा था लेकिन यों टूटा फुटा था के खंडर लग रहा था और यह मरवाय का मारूती राम घबरा कर बोला इसे चुप कर आओ रोबिरो ने चिंतिक भा पर पड़ा विस्की का गिलास काउंटर पर लुड़क गया सौरी बॉस राहूल के पहरू में आता हुआ रोबिरो खेट पून स्वर में बोला मेरी गलती से तुमारा गिलास लुड़क गया जॉन ड्रिंक बनाव मेरी तरफ से नेवर माइंट राहूल बोला ऐसा कैसे हो सक रोबीरो जित भरे स्वर्वे बोला, मुझे अपनी गलती को सुधानने का मौका दो बॉस, जॉन, ड्रिंक्स, बार मैंने दो ड्रिंक बना कर उनकी सामने रखती है, चीर्स, रोबीरो बोला, किसी शिप की कप्तान के साथ चीर्स बोलने का यह मेरा पहला मौका है, मैं शिप क कप्तान नहीं हूँ राहूल उसकी साथ गिलास टकराता हुआ बोला परसर हूँ अच्छा अच्छा परसर रोवीरो यूँ बोला जैसे खूब जानता हो कि परसर कौन होता था हकीकतर बहर शब्द उसने जिन्दगी में पहली बार सुना था शिप कौन सा है तुम्हारा काची के लिए रवाना हो जाएगा पहले कभी बंबई आये नहीं यह पहला फेरा है फिर तो शहर की सैर तो अभी की नहीं होगी पता नहीं पता नहीं क्या मतलब दरसल कल में जरा जादा पी गया था इसलिए अब मुझे याद नहीं आ रहा कि कल रात में कहा था यानि कि य सैर से कोई रिष्टा नहीं अच्छा मसलन इतना तो अब मुझे याद है कि मैं यहां आया था और यहां मैंने कई पैग विस्की पी थी बाहर का टेलीफोन बूट याद है मुझे उसके भीतर मौझूद फोन करती एक लड़की भी याद है बाद में बार से निकल कर मैं कहा गया याद नहीं यह भी याद नहीं कि कहीं करीब ही गया था या काफी दूर गया था दरसल मैं किसी को ढूंड रहा था बंबई में जहां कि तुम पहली बार आये हो यहां तुम्हारे वाकिफकार है नहीं जिसे मैं ढूंड रहा था वह मुझे कल राती मिला था जरूर किस उसकी चाती पर आकर किरता था वह तुम्हें कहां मिला था कहा ना किसी बार में जब भी नशे में था तो और कहां मिला होगा तुम अभी किनी दो आदमियों का जिक्र कर रहे थे हाँ एक अंधेरी गली में एक खंडर इमारत के सामने वे मुझे मिले थे उनमें से एक ने दुबारा देखो तो पहचान लोगे जो मुझसे बोला था उसे पहचान लोगा अच्छा हां रोबिरो ने चैन की सांस ली उस हाथी जैसे आदमी का दावा कितना गलत था यह अपने आपी साबित हुआ जा रहा था उसने आवाज देकर मारूती राव को करीब बुलाया य राहूल बेचारा कल रात नशे में कहीं भटक गया था इसे कहीं किसी खंडर मकान के सामने दो आदमी मिले थे जिन में से एक को जिसने की इससे बात की थी यह कहता है कि यह शर्तिया पहचान लेगा यह बात मारूती राव बोला हां राहूल ने बड़े दावे के साथ इसको क्या किसी को भी अपने पिछली रात की मुलाकाती के दौर पर हर्गिस हर्गिस नहीं पहचान सकता था बावजूद इस गारंटी के कि राहूल उन्हें पहचान नहीं सकता था रोबिरो ने उसके साथ थोड़ा अर्सा और चुपके रहकर उसे थोड़ा और टटोलने का फैसला किया वह नजदी की गोवा स्ट्रीट में स्थित एक होटल नुमा इमारत में रहता था जहां कि राहूल को काफी ना नुकर के बावजूद वह और मारूती राव उसे ले आए वहां रोबिरो ने उसे फैनी और तली हुई मचली पेश की दोनों ही चीजे राहूल को खास पसंद थी नतीजा यह हुआ कि वह वह ऐसा जमा कि वहीं उसने शाम कर दी शराब खोरी के दोरान रोबिरों ने वार्दा लाप का रुख कई बार पिछली रात की तरफ मोड़ा राहूल की वानी खूब मुखर हुई लेकिन उसने ऐसा कुछ न कहा जो की वह पहले कई बार नहीं कह चुका था अब उन्हें पूरी गारंटी हो गई कि कम से कम राहूल की वज़े से उनकी करतूर पर से परदा नहीं हटने वाला था तो शाम 6 बजे के करीब उन्होंने मैफिल बरखास की और वे नशे में जूमते हुए राहूल को उसके होटल में छोड़ाए उस वक्त सडक पर शाम का अकवार बिक रहा था हाला कि उन्हें कतळी उम्मीद नहीं थी कि धोते का जिक्र उसमें होगा लेकिन अपनी अपराद भावना के वशी बूत होकर उन्होंने अकवार खरीदा अकवार में धोते का जिक्र नहीं था वापस मैंगलोर स्ट्रीट होकर चलते हैं मारूती राव बोला काहे को? रोबीरो सक पकाया यो ही? ठीक है चलो वे मैंगलोर स्ट्रीट पहुंचे तो खंडर की कंपाउन में उन्होंने इलाके के बच्चों को खेलता पाया ये बच्चे मारुती राव चिंति स्वर में बोला कमपाउन में क्या कर रहे हैं? खेल रहे हैं? रोबीरो बोला और क्या कर रहे हैं? कमपाउन में खेलते खेलते ये इमारत के भीतर भी जा सकते हैं क्या पता जा भी चुके हो? रोबीरो कुछ चंड सोश्टा रहा और फिर धीरे से बोला अगर ये लाश देख चुके होते तो अभी भी ये यहाँ खेल नहीं रहे होते रोबीरो अगर हम चाहते थे कि लाश बहुत देर तक बरामद नहों तो हमें लाश को पिछले कमरे में ही नहीं पड़े रहने देना चाहिए था तो क्या करना चाहिए था उसे कमपाउन में दफनाना चाहिए था कमपाउन में काहे को इमारत की भीतर भी तो इतना मलबा पड़ा है लाश को हम बड़े आराम से मलबे के नीचे कहीं दफन कर सकते थे क्यों बहुत देर तक तो क्या शायद लाश कभी भी बनामत न हो रोबीरो फिर सोच में पढ़ गया अभी भी क्या बिगड़ा है फिर वह निर्नायत मक्सवर में बोला यह काम हम अब भी कर सकते हैं आओ लेकिन बच्चे वे बच्चे हैं और खेल में मश्कूल हैं इस वक्त उनकी तवज्जो इमारत की तरफ नहीं है दोनों इमारत की तरफ पड़े बीट का सिपाही आ रहा है एका एक मारूती राव बोला मुडो मत रोबीरो बोला सीधे बढ़ चलो से जुकाए पेडों की चाओं में वे फुटपाथ पर चलते रहे सिपाही अपना डंडा हिलाता बिना उनकी तरफ तवज्जो दिये उनकी पहलू से कुजर गया वे मोर काट कर निकोल रोड पर पहुँच गया तो वे वापस डौटे वे चुप चाप इमारत में दाखिर हुए बच्चों ने उनकी तरफ कते ही ध्यान न दिया वे पिछवाडे की कमरे में पहुँचे लाश कायब थी राहुल अपने होटल के कमरे में पहुँचा सूरज डूमने के बाद से एक तो वैसे ही तापमान नीचे आ गया था उपर से बहुट थंडी हवा चलने लगी थी उस कड़ी वह सबसे ज़्यादा अपने ओवर कोट को याद कर रहा था पांच घंटे उसने दो अजनबियों के साथ शराब खोरी में बरबाद किये थे वे दोनों उसकी कोई भी मदद करने के खुआईश मन मालूम होते थे लेकिन उनसे अलग होने के बाद ही उसे सुझा था कि उन्होंने मदद के चर्चे ही किये थे हकीक्तन कोई मदद की नहीं थी उसके पिछली रात के रही को तलाश करने के दिशा में उन्होंने कोई सक्रिय योगदान नहीं दिया था और खुद वह अभी तक यह स्थापित करने में भी काम्याब नहीं हो सका था कि उसका पिछले रोज का साथी शुरुवात में उसके साथ था हर वक्त उसके साथ था या सिर्फ अंत में उसका साथी बना था उन दोनों की सोहबत से निजात पाच चुकने के बाद अब वह महसूस कर रहा था कि उन्होंने उसकी समस्या को सुलजाया नहीं बलकि और उलजाया था उन्होंने बार-बार उसे यही समझाया था कि उसकी तलाश मेमानी थी और उसमें वक्त जाया करना उसकी हिमाकत थी अब होटल में पहुंचते ही उसे फिर यह एसास सताने रगा था कि जो वक्त उसने उन अजनबियों के साथ जाया किया था वह उसे उस घहल व्यत्ती के तराश में सर्फ करना चाहिए था जिसे कि अभी भी उसकी मदद दरकार हो सकती थी उसने पलंग पर से अपना ओवरकोट उठाया उसे पहनने से पहले वह एक शंट ठिटका कोट के दाएं कंधे पर और आस्तीन पर उसे कुछ गहरे रंग के धब्बे से दिखाई दिये कोट को खिरके के पास ले जाकर उसने उनका मुआयना किया तो पाया कि वे खून के धब्बे थे उसके मानस पटल पर फिर अपने रात की राही का अक सुभरा मैं तुझे ढून के रहूँगा मेरे दोस्त वे ध्रिड्सवर में बोला उसने अपना ओवरकोट पहन लिया और कमरे से बाहर निकलाया बाहर सडक पर आकर उसने अपने ओवरकोट की जेवों में अपने हाथ धसाए तो उसकी दाएं हाथ की उंगलिया जेब में पड़ी एक अपरिचित चीज से टकराई उसने वह चीज बाहर निकाली, तो पाया कि वह एक जनाना पर्स था, वह आपलक उस पर्स को देखता रहा, अब उसे कई बातें यादा रही थी लाश कहां गई, वे प्रिंसिस बार में एक कोने के टेवल पर मौजूद थे, उनका दिन भर का नशा हिरन हो चुका था, और उस वक्त दोनों के जहन में एक ही खयाल हतोड़े की तरह बज रहा था, लाश कहां गई, बीट का सिपाही लगभग फौरण ही वापस लोटाया था और बच्चों को घर घर भगाने की नियस से हंडर इमारत की कमपाउंड में घुसाया था, तब उन्होंने पिछवाड़े की रास्ते से चुप चाप वहां से कूच कर जाने में ही अपना कल्यान समझा था, जरूर लाश बरामत हो गई है, मारूती राव धीरे से बोला, नह में बच्चे ना खेल रहे होते, और पुलिस अभी भी वहां होती, तो फिर वो मरा नहीं होगा, रात को या सुभा किसी वक्त उसे होशा गया होगा, और वो उटकर वहां से चलता बना होगा, कहां चलता बना होगा, अगर वह जिन्दा होता, तो सीधा थाने पहुचा होता और हम अब तक हवालात में होते वह एकदम नहीं मरा होगा मारूती राव ने नया सुझाव दिया जरूर उसकी कोई कोई सांस बाकी होगी हमारे चले आने के बाद किसी वक्त उसे होश आया होगा और उसने रेंग कर या चल कर वहां से निकल जाने की कोशिश की होगी लेकिन कोशिश में नाकाम रहने के बाद वह गयब कहा हो गया पिछले कमरे के करीबी तहकाने को जाती सीर्या है क्या पता वह उन सीर्यों से लुड़का हो नीची तहकाने में जाकर गिरा हो और अभी वहीं पड़ा हो वहाँ कोई तहकाना भी है हाँ तुम्हें नहीं मालूम नहीं रोबीरो एक शंट ठिटका और फिर बोला बहरहाल इमारत के गिर्थ पुलिस की गैर मौजूदकी की रू में यह एक बात निश्चित है कि वो अभी गायब है वह तहकाने में हो सकता है और हो सकता है कि अभी जिन्दा हो जिन्दा हुआ तो क्या होगा हमें इस बात की तस्दीख करनी चाहिए ठीक है रात और हो लेने दो हम फिर वहाँ चलेंगे राहुल ने वर्शा के होस्टल की कमरे का दर्वाजा खटखटाया पर्स में से बरामत हुए पते की सहारे वह भाय खला में मिसेज ग्रे की गेस हाउस में पहुचा था दर्वाजा खुला चौकर पर जो युवती प्रकट हुई उसे देखते ही राहुल के नेत्र फट गए पलक छपकते उसका सारा नशा काफूर हो गया पूनम वह भचक का सा बोला पूनम युवती हैरानी से बोली कौन पूनम तुम यहाँ बंबई में मिस्टर यह क्या बढ़वडा रहे हो तुम किससे मिलना है तुमने मिलना तो मुझे डॉक्टर वर्षा परधान से है लेकिन पूनम तुम यहाँ यहाँ कोई पूनम नहीं रहती मिस्टर और मैं ही डॉक्टर वर्षा परधान हूँ तुम राहुल मंत्र मुक्ष सा बोला पूनम नहीं हो नहीं, कहाना, मेरा नाम वर्षा है, कमाल है, ऐसा कैसे हो सकता है, क्या कैसे हो सकता है, दो सूरतों में इतनी समानता, तुम्हारा मतलब है मेरी सूरत किसी पूनम से मिलती है, मिलती है क्या, हो बहु मिलती है, कहीं कोई फर्क नहीं, पूनम कौन है, अगर तुम पूनम नहीं ह तो वह है कोई और तुम कौन हो मेरा नाम राहूल है राहूल राम चंदानी मुझे क्यों पूछ रहे थे राहूल ने ओवर कोट की जेब में से पर्स निकाल कर उसकी तरफ पढ़ाया यह तुम्हारा है बह बोला हाँ वर्शा ने झपट कर पर्स उसके हाथ से ले लिया तुम से मैंने इसे उठाया होगा अगर तुम मुझे बताओगी कि तुमने इसे कहां खोया था तो मुझे मालूम हो जाएगा कि कल रात मैं कहां था तुम्हें नहीं मालूम कि कल रात तुम कहां थे नहीं राहूल की स्वर में खेट का पूठ था दरसल कल रात मैं नशे में था न निश्ची साख खड़ा रहा तुम उसे प्रस्थान का कोई उपकर्म ना करता पाकर वर्षा बोली इस वर्ष को वापस लोटाने का कोई इनाम चाहते हो नहीं नहीं राहुल एकदम हरबडा कर बोला तुम मुझे गलस समझ रही हो मैं तो महज मेरा मतलब उस टैक्सी फेर से जो तुमने यहां आने के लिए खर्चा वर्षा ने जल्दी से बात सुधारी नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं तो फिर तो मैं परस लोटाने आने की तुम्हारे जहमत का शुक्रिया ही अदा कर सकती हो नेवर माइंड डैट तुम जानना की चाहते हो कि कल रात तुम कहां थे यह एक लंबी कहानी है प्लीज कमिन एका एक वर्षा निर्नायत मक स्वर्मे पूरी और चौकट पर से हट गई वर्षा ने बड़े सबर के साथ सारी कहानी सुनी लगता है वह पूरी कल नशी की हालत में तुम्हारी कलपना शक्ती प्रबल होठी थी नहीं राहुल एक एक शबप पर जोड़ देता हुआ बोला मैंने कोई सपना नहीं देखा था मैंने हकिकत बयान की है तुम उस आदमी को जानते नहीं तुमने ठीक से उसकी सूरत तक नहीं देखी तुम्हें यह तक पता नहीं कि वह तुम्हें कहां मिला था लेकिन तुम उसको तलाश कर रह हाँ ordered क्यों कि कर रात मैंने जहाँ उसी देखा था वहीज़ा अभी वही पढ़ा हो सकता है वही बेचारा खैथा जरूर नशे में गिरकर अपना माता फोरor बैठा होगा। कैसे भी सही लेकिन खायल था और चलने फिरने से लाचार था हो सकता है अभी भी वह उसी हालत में कहीं पढ़ा हो और मेरी मदद का इंतजार कर रहा हो अजीब बात है तुम एक नितांत अजनबी के लिए हलकान हो रहे हो हम सभी अजनबी हैं एक दूसरे के लिए फिर भी हम एक दूसरे के काम आते हैं तुम भी तो मेरे लिए अजनबी हो लेकिन मैं तुम्हारा पर्स लोटाने आया हूँ ओह कल रात हम दो अंजाने यानि कि तुम और मैं किसी वक्त एक ही जगे पर थे उस जगे पर थे जहां कि तुमने अपना पर्स गिराया था और जहां से कि मैंने तुम्हारा पर्स उठाया था अब अगर तुम गहे बताने के जहमत गवारा करो कि कल शाम तुम कहां कहां गई थी तो मेरा काम बन सकता है साधारंता वर्षा अजनवियों से बहुत परहेच करती थी और शराबी आदमी से तो उसे वहशत होती थी राहुल में दोनों खामिया थी लेकिन पता नहीं क्या बात थी कि उसे वह आदमी ना काबिले बर्दाश नहीं लग रहा था सुनो वह बोली मेरा पर्स अब पर्स की तुम्हारे पास मौजूद्गी से मुझे लगता है कि फर्ष पर पड़े वह आदमी तुम थे मेरी चीक की आवाज से तुम्हारी तंद्रा टूटी थी तुम वहां से उठे थे तुमने मेरा पर्स उठाकर जेब में डाला था और वहां से रवाना हो गए थे खंडर मकान राहुल सोचता हुआ बोला जिसकी सिर्फ दिवारे खड़ी थी और तक्रीबन छते गिर चुकी थी हाँ तुम्हारे खयाल से उसके पिछले कमरे में मैं बेहोश पड़ा था हाँ मेरा साथी कहा था वहाँ और कोई नहीं था मेरा मतलब है कमरे में तो रास्ते से इमारत से बाहर गए थे उनमें से कोई घयल था या बीमार था या किसी सहारे का तलबकार था नहीं वे दोनों तो एकदम चौकस थे तो फिर मेरा साथी उनमें नहीं था वह जरूर मेरे वहाँ पहुंचने से पहले ही मुझसे बिछुड चुका था वर्शा खाम कर मुझे यह बता सकती कि तुमने इमारत में मुझे कहां पड़े देखा था तो सौरी यह मुम्किन नहीं मैंने अपने मंगितर के साथ डिनर पर जाना है अभी थोड़ी देर में वह मुझे लेने आने वाले हैं ओ राहुल ने एक गहरी सांस ली और उठता हुआ बोला ठी इसने विशाल आदमी के चहरे पर वह बच्चो जैसी मुस्कुराहट वर्शा को पहुत अच्छी लगी यह पूनम बह बोली शकल में जिसकी तुम्हें मैं डुप्लिकेट लगी थी तुम्हारी कोई सगे वाली है राहुल ने बड़े अफसार पून धंग से इनकार में स्त करजती है ऐसा उसने कहा था हां कहा रहती है वो रंदन में साउथ हॉल में तुम उससे प्यार करते थे बहुत जादा ऐसा जैसा कभी किसी ने किसी से नकिया होगा वो लड़की छोड़ो उसके जिकर से भी मेरे दिल के जगम हरे हो जाते हैं पहले ही तुम्हारी सूरत लेकिन और कुछ न पूछो यह एक ऐसी कहानी है जो खुद अपने कलेजे में नश्तर उतारे बिना सुनाई नहीं जा सकती बहुत लंबी कहानी है यह है जिसे सुनने के लिए तुम्हारे पास वक्त नहीं तुम्हारा मंगेतर जो आने वाला है तुम्हारे पास तो वक्त है न सुनाने के लिए वर्षा तनिक उफास वुंट स्वर में बोली हाँ राहूल के मुझे आह निकल गई मेरे पास तो वक्त ही वक्त है वर्षा खामोश रही राहूल भारी कदमों से चलता हुआ वहां से विदा हो गया तो यह थी अब तक की कहानी, आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें, धन्यवाद